सभापती महोदय, स्टेटमेंट जो है भारत सरकार का उनित्यानन जी ही बताएंगे मगर मैं कुछ चीजों की सपष्टता करने के लिए आपकी अनुमती से इस सदन के सामने खड़ा हुआ सबसे पहले इस गटना में जितने भी लोग हताहत हुए हैं जो गायल हुए हैं, वो सभी के परिवारजनों के साथ मैं मेरी संद्वेदना व्यक्त करना चाहता हूँ और बड़े दूख के साथ आज मैं उनके प्रती अपार संवेदना के साथ इस सदन में खड़ा हुआ हूँ जैसा मैंने पहले कहा कि सरकार की ओर से जवाब स्री नित्यानंद राही देने वाले हैं जब यहाँ पर एक गंटे की चर्चा आपने अनुमोदीत की तब मुझे था कि आज का दिन साथ रादनिती से परे रहेगा इस पर रादनिती का टिपणिया नहीं होगी खेर उद्येश से या जानकारी के अभाव से कुछ टिपणियां भी हुई और कुछ सदन को पुरा देश देखता है इसलिए देश के सामने कोई गलत फेमी नहीं हो जाए इसलिए मैं स्पष्टता करने के लिए खड़ा हुआ दो सारोपन हुआ या जानकारी के अभाव में मुझे मालूम नहीं है मगर मुझे स्पष्टता करने है मन्ने महुद है आपके माध्यम से सदन से और सदन के माध्यम से पुरा देश को अल्ली वर्निंग अल्ली वर्निंग अल्ली वर्निंग अल्ली वर्निंग बोलते ही गए अंगरेजी में जितने भी गंभीर प्रकार के सब्द है अपने बासन में डाल कर इसको बताया गया मैं सदन के सामने स्पष्टता करना चाहता हूँ 23 जुलाई को केरल सरकार को early warning भारस सरकार की और से दे गई दी गई थे 23 जुलाई को साथ दिन फेले फिर 24 गो गई फिर 25 गो गई 26 तारीक को मानिवर एक कहा गया कि 20 सेंटिमीटर से ज़्यादा बारसा होगी बारी बारसा होगी लैंड स्लाइड होने की संभावना है मड भी रश होकर आ सकता है और लोग इसके अंदर दब कर मर भी सकते हैं मैं कुछ कहना नहीं चाहता है था मानिवर मगर भारत सरकार की अर्ली वर्निंग सिस्टिम पर सवाल किये गए इसलिए मैं कहता हूँ प्लीज लिसन अस प्लीज लिसन अस मत चिलाइए प्लीज रीड इट जो वर्निंग बेजा है उसको पढ़िये जरा और इस देश में कई राज्य सरकारे ऐसी हैं जिन्होंने इस प्रकार की वर्निंग का उप्योग करकर जीरो कैजूलिटी डिजास्टर मेनेजमेंट किया है मैं औरी सार राज्य सरकार के लिए भी उस वक्त हमारी नहीं थी नवीन बाबू की थी हमने साथ दिन पहले साइक्रोन का ऐलर्ट बेजा सिर्फ एक वक्ती मारा गया वो भी गलती से मारा गया गुजरास सरकार को हमने साइक्रोन का अलर्ट तीन दिन पहले बेजा एक पसू भी नहीं मरा साथ मगर मैं बड़ी विनम रता के साथ कहना चाहता हूँ कि आप जो गिसे पिटे सब्द यहां लेकर आये हैं और डिमांड ही करते जा रहे हैं अल्ली वर्निंग सिस्टिम है भारत सरकार ने 14 के बाद अल्ली वर्निंग सिस्टिम के लिए 2000 करोर रूपया खर्च किया है और इसको साजा किया जाता है मानेवर साथ दिन पहले हर राज्य को सुचना बेजी जाती है और वो सुचना साइट पर सब के लिए भी उपलब्द मान्य सांसदों के लिए भी उपलब्द है मगर पुछ लोगों को है कि यहां की साइटे खोलते ही नहीं विदेश की ही खोलते हैं तो अब विदेश में तो इसकी अर्ली वर्निंग सिस्टीम आएगी निए हमारी साइट देखनी पड़ी की मनेवर मनेवर वर्सा एक मीट आप सुनो भाई मैंने ज्यान से आपको सुना है प्रीस इस तरह से नहीं चल गाए इस सदन नहीं आपक्षा इस तरह से नहीं चल गाए इस सदन है वर्सा के लिए अर्ली वर्निंग सिस्टीम है हीट वेर के लिए है तूफान के लिए है चक्रवाद के लिए है यहां तक बीजली के लिए भी अर्ली वर्निंग सिस्टीम है जो दस मीट पहले बीजली अक्सांस रिखांग के साथ कहा गिरेगी वो सिधा कलेक्टर को इंफर्म करती मगर इसका कोई जिक्रन नहीं करा है मैं तो मानता हूँ जानकारी का भाव होगा जानकारी का भाव है तो भी ठीक नहीं है और रादनीती है मनेवर तो बहुत लुख़त है मनेवर कई सारे राज्यों ने इसका उपयोग भी किया है और परिणाम भी आ है और इस अल्ली वर्निंग सिस्टिम के तहट मैं आज सदन को बताना चाहता हूँ 23 तारिक को ही मेरे ही अनुमोधन से 9 NDRF की टीमे केरल के लिए लड़वाना हो गई थी कि वहाँ लेंड स्लाइड आ सकता है भारत सरकार ने 9 NDRF की टीमे विमान से वहाँ भेजी मैं पूछ सकता हूँ मानेवर इतना मुझे पूछते हैं सारे लोग केरल सरकार ने क्या किया अनधिकरोद लोग रह रहे थे नहीं रहे रहे थे मगर वलरेबल सिचुएशन तो थी इनको सिप्ट किया गया है क्या क्यों नहीं किया गया कौन रोकता था और सिप्ट किया तो मरे कैसे सिप्ट सिप्ट पहले नहीं किया गया है बाद में किया गया है जितना बोलोगे उतना नुकसान होगा मैं बोलना नहीं चाहता परंतु जब आप आरोपात्मक तरीके से बात के तो मैं सांती से यहां बैठका सुनने ही आए मैं आज आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि अल्ली वर्निंग सिस्टिम नरेंद्र मोधी जी 2014 में प्रदान मंत्री बने 2016 से यह प्रोजेक्ट चालू हुआ और 23 तक दुनिया की सबसे आधुनिक अल्ली वर्निंग सिस्टिम कहीं पर है तो भारत में और इसका साथ दिन पहले साथ दिन पहले इसका अनुमान देने वाले चारही देसे उसमें से एक भारत है मगर उसको पढ़ना पढ़ता है डिमांड करने से कुछ नहीं होता मानेवर जो उन्होंने कहा कि वही डिजास्टर के पैसे रिलीज करने का राज्य के साथ पास अधिकार नहीं है वो गलत है मैं इसकी भी स्पष्टा करना करता हूँ क्योंकि सदन का रेकोर्ड साप रहना चाहिए SD RF में 10% रासी कोई भी राज्य के अपने हिसाब से अपनी गाइडलाइन से इसू कर सकता है और 100% रासी भारत सरकार की जो गाइडलाइन इसू हूँ है guideline issue के किसी भी permission की भारत सरकार की जरूरत नहीं है guideline को सिर्फ follow करना है मगर जो ये disaster के पैसे हैं और कोई head के अंदर तो खर्च नहीं हो सकते हमें इतना तो check and balance रखना पड़ेगा तो फिर भी 10% खर्च तो disaster के नाम से कुछ भी आप करें कोई नहीं पूता है 90% खर्च आप guideline के हिसाब से disaster के लिए बारत सरकार की कोई permission लेने की जरूरत नहीं और बंगाल का भी कहा मनेवर detail statement नित्यानुन जी पड़ेगी मतलब मैं structure statement नहीं दे रहा हूं सिर्फ पस्ताय कर रहा हूं मनेवर बंगाल का भी कहा हमने 6,244 करोड रुपया 14 से 24 तक बंगाल के एप्रू किये हैं और जीस प्रकार से इनके खर्च का हिसाब आता है इस हिसाब से release होते हैं उसमें से 4,619 4619 करोड रुपया हमने reimburse कर दिया है मगर वहाँ थोड़ा problem है हिसाब बेजने में अब वो तो मैं अच्छे से नहीं कर सकता है अब बंगाल नहीं करना पड़ेगा एकाउंट देना पड़ता है तो सरकार है कोई political party नहीं है सरकार के कुछ rules होते है regulation होते है accounting system होती है AG का audit होता है हम किसी को नहीं मानेंगे ते थोड़ी तकलिफ आएगी मगर दिरे दिरे आदत पढ़ रही है improvement आया है इसलिए 6244 में से 419 करोड रुपया इनका release हो चुका है और मैं फिर से कहना चाहता हूं मानेवर early warning system दी गई थी इसलिए 23 तारिक को हमने NDRF की 9 बटा लेने वहाँ पर 9 बटा लेने वहाँ पर हमने भेदी थी और तीन कल रवाना करी है NDRF की बटा लेने उतरने से भी alert अगर हो जाते तो काफी कुछ बच जाता मगर मैं किसी पर दोसार उपन नहीं करना चाहता हूं इस समय है केरल की सरकार के साथ खड़ा रहने का केरल की जनता के साथ खड़ा रहने का और जोन लोग उनकी हानी हुए उनके साथ खड़ा रहने का मैं सदन को विश्वास दिलाना चाहता हूं Irrespective of Party Politics नरेंद्र मोधी सरकार केरल की जनता और केरल की सरकार दोनों के साथ चट्टाम की तर खड़ी रहेगी किसी को संसे रखने की ज़री